बिजनौर के मंदावर इलाके के सेखडो लोग गंगा पार कर खेती करने जाते हैं आज भी दो नाव को एक साथ जोड़कर उसमें ट्रैक्टर ट्राली रखकर दयाल वाला गाव के दो डर्जन से जादा महिला और पुरुष नाव पर सवार होकर अपने गाव आ रहे थे बताया जा रहा है कि जैसे ही नाव गंगा के बीच में पहुची तबी किसी खराबी के चलते नाव गंगा में डूब गई जिसमें सवार 25 लोग भी डूबे सूचना पर पुलीस और आसपास के लोग मौके पर पहुचे और रेस्क्यू कर लोगों को बहार निकालना शुरू किया दो डर्जन लोगों को बहार निकाला गया जबकि एक उशा नामक महिला गायब है उसकी तलाश जारी है साथ ही दूबे लोगों को जीला अस्पताल में भरती कराया गया वही इंस्पेक्टर मंडावर विमलेश कुमार सिंग का कहना है कि दूबी नाम में गायब महिला उशा की मौत हो गई है काफी मशक्कत के बाद महिला का शव बरामद हुआ है सब्सक्राइब गया थे एडियम साहब गया थे और वहां पर रिस्कु आपरेशन किया था सब इस्थिती ठीक है और एक महिला जो उसमें जो डेड हुई है उनके परिवार के आस्फितों को निमानुसार अर्टी कहादा दी है जो जानकारी मिली उसके उसार यह है कि नाओ दो नाओ को एक साथ जोड़ते हैं अवसमें ट्रेक्टर से लोग नदी को पार करते हैं तो इससे टूप से ऐसा नहीं होना चाहिए इसमें हम सक्ति के साथ प्र्टीपन लगाएंगे और आगे वहां पर देख करके क्या आने ज सब्सक्राइब दो तुक्ति को यह बस इधर से हमारे गरीब आद्मीये मुझी करने आते हैं रच्चे उदर से वापसियारते कि उदर से जैसे जोड़े को टेक्टर चड़ा हूँ तुन नीचे गर गया जोड़ा वह टेक्टर वह कौरपूर अजिड़ा पीच में जोड़ नहीं प्ला पता है लेडिस उसका नहीं पता लगा और वाकि ठीक है थोड़ा वह जो थोड़ी सी वह दिक्कत आई है वह अस्पताल में पहुंचके तुन वैसे ठीक ठाक हैं वैसे को दिक्कत भी है